सो excel की ट्यूटोरियल सीरीज़ में इस वीडियो में हम देखेंगे Excel data validation part three. So इस वीडियो के अंदर जो हम देखने जा रहे हैं वो है कि कैसे हम excel के अंदर Duplicate Entries को होने से रोक सकते हैं। अब तक शायद आपको पता होगा कि अगर कोई Duplicate Entries हैं excel में तो हम उसको किस तरह से रिमूव कर सकते हैं, बट अगर हम ऐसा कुछ कर सकें कि हम Duplicate Entries को होने ही ना दें तो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि आप पहले से ही अपने डेटा को सही कर सकोगे, करेक्ट रख सकोगे। सो, कैसे करते हैं, कैसे हम प्रिवेंट करते हैं Duplicate Entries, वो आज हम excel के इस ट्यूटोरियल में देखेंगे, excel की वर्कशीट के अंदर देखेंगे कैसे करते हैं। तो उसके लिए करना क्या है, देखो दो चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। एक तो आपको Custom Data Validation यूज़ करना है जो हम प्रीवियस वीडियो में देख चुके हैं, और यहाँ पे जो फंक्शन यूज़ करना है that is COUNTIF function आपको यूज़ करना है जो कि Duplicate Entries को होने से बचाएगा। Now the example जो हम ले रहे हैं इस वीडियो के अंदर वो ये है कि जो स्टूडेंट का Roll Number है वो यूनिक होना चाहिए, that means वो डुप्लीकेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है दो स्टूडेंट्स के Roll Number सेम नहीं हो सकते। तो मैंने एक बहुत ही सिंपल एक एजुकेशन का एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हुआ है। तो आइए सीधा चलते हैं excel के ऊपर और देखते हैं इस पर्टिकुलर वीडियो का जो एग्जाम्पल है, जो Duplicate Entries को प्रिवेंट करना है वो किस तरह से हम करेंगे। सो, यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल लिया। मैं चाहता हूँ कि जो स्टूडेंट का Roll Number है वो यूनिक हो, मतलब कि वो डुप्लीकेट ना हो। तो उसको करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि COUNTIF function बेसिकली कैसे काम करेगा इस पर्टिकुलर एग्जाम्पल में। सो सपोज मैं यहाँ पे कुछ एंट्रीज करता हूँ, जैसे मैंने लिखा one two three four and again मैंने लिखा यहाँ पे 1। तो COUNTIF function बेसिकली क्या करता है, वो एक पर्टिकुलर चीज को काउंट करेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा equals to, then COUNTIF आपने सिलेक्ट किया। अब जो पहले चीज़ यहाँ पे हमें देनी है वो देनी है रेंज। मैंने इस रेंज के अंदर कुछ काउंट करना है, इक्वल्स टू। अब मुझे काउंट करनी है बेसिकली ये वाली चीज़, मतलब कि अब देखो इस वाले फंक्शन का मतलब क्या हुआ कि इस रेंज के अंदर F7 से F11, यानी इस रेंज के अंदर क्या काउंट करो, इक्वल्स टू F7 जो हो दैट इज 1। तो 1 के कितने इंस्टेंसेस हैं इस रेंज में वो ये काउंट कर देगा। तो देखो यहाँ पे कितने इंस्टेंसेस हैं, यहाँ पे आपके पास हैं सिर्फ और सिर्फ 2 इंस्टेंसेस। तो अगर मैं एंटर करता हूँ तो मुझे मिलेगा 2। अब एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंदर जब हम देखेंगे इस पूरे एग्जाम्पल के अंदर, हम जब देखेंगे डेटा वैलिडेशन का, कि क्यों हम यूज़ कर रहे हैं एब्सोल्यूट रेफरेंस हम यूज़ करेंगे। अब अगर देखो मैं इसको यहाँ पे फिल करता हूँ तो मेरे को यहाँ पे आंसर मिल रहा है इस तरह से।
ये वाला आंसर आपको ठीक लगेगा, ये आंसर ठीक लगेगा, ये आंसर ठीक लगेगा, बट ये आंसर आपको गलत लगेगा। क्यों? आप फंक्शन देखो, यहाँ पे फंक्शन क्या बन गया, जब आप फिल करते हो excel में तो ऑटोमेटिकली वो excel उस रेंज को इंक्रीज कर देता है। ये चीज़ तो ठीक है एफ एट, बट ये वाली चीज़ इंक्रीज हो गई। बट हमें क्या चाहिए थी, हमें एफ सेवन से एफ इलेवन रेंज ही चाहिए। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, आपको प्रेस करना है function F four. So function F four करते ही ये क्या बन जाएगा, ये एब्सोल्यूट रेंज बन जाएगी, जिसको हम लिखते हैं dollar F dollar F seven. ऐसे ही यहाँ पे जाके भी function F four, so dollar F dollar eleven. That means अब जब आप इसको फिल हैंडल को यूज़ करके फिल करोगे तो ये रेंज कांस्टेंट रहेगी, ये अपने आप ऑटोमेटिकली इंक्रीज नहीं होगी। सो अगेन प्रेस एंटर, और अब इसको फिल हैंडल को यूज़ करके फिल करो तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपकी रेंज चेंज नहीं हो रही है। सो, यही पूरा एग्जाम्पल हम यहाँ पे यूज़ करेंगे, यही दोनों कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे यूज़ करेंगे to create a form, create a range जिसमें कि duplicate entries ना हो पाए। अब कैसे करना है देखते हैं। सो, इस रेंज के अंदर हम काम कर रहे हैं सो डेटा वैलिडेशन के ऊपर। सो, यहाँ पे डेटा वैलिडेशन के अंदर आपको क्या करना है, you have to select custom. So custom select करने के बाद हमें लिखना है फॉर्मूला, और फॉर्मूला वही लिखना है जो मैंने अभी आपको बताया COUNTIF वाला। सो राइट, सो बेटर रहता है कि आप हमेशा कैपिटल लेटर्स में लिखो फंक्शंस को। सो मैं कैपिटल में ही लिख रहा हूँ, प्रॉब्लम कोई नहीं है, आप स्मॉल में भी लिखोगे तो कोई इशू नहीं है, but, uh, just for the convention purpose मैं कैपिटल के अंदर लिख रहा हूँ। सो COUNTIF, अब रेंज क्या है हमारी, रेंज हमारी ये, सो रेंज सिलेक्ट कर ली। अगेन रेंज के अंदर हमें क्या यूज़ करना है, we have to use the absolute reference of function F four की को प्रेस करना है इन दोनों के अंदर। सो ये आपके एब्सोल्यूट रेफरेंसेस क्रिएट हो गए। देन मैच करना है मुझे किससे, इससे। अब मुझे क्या करना है, ये तो सिर्फ काउंट देगा। अभी मुझे क्या करना है कि ये काउंट हमेशा क्या होना चाहिए, अगर मुझे डुप्लीकेट को रोकना है, equals to one. So that count should always be equals to one. So ये आपका फंक्शन बन जाएगा। And you can have an error message also. So let us say duplicate entry found. So simple सा मैं यहाँ पे इस तरह का टाइटल दे रहा हूँ, आप कुछ भी एरर मैसेज अपना शो कर सकते हैं जो आपको लगता है। Then simple click press and start filling the roll number. So let us say मेरा रोल नंबर स्टार्ट होता है ट्वेल्व से, सो मैंने लिखा ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन। जब तक मैं डुप्लीकेट नहीं कर रहा कोई प्रॉब्लम नहीं है। So let us make a duplicate entry twelve. So जैसे ही मैंने duplicate entry करी, देखो यहाँ पे क्या लिखा आ गया, duplicate entry फाउंड, जो हमने टाइटल दिया था अपने एरर का एंड उसने मुझे यहाँ पे डेटा को एंटर करने से बिल्कुल रोक दिया है, जो हमारी एग्जैक्ट रिक्वायरमेंट थी। सो, इस तरह से आप कर सकते हो। इसके बाद आप अगर देखते हो दोबारा से मैंने 15 किया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगेन मेरे से गलती से 14 प्रेस हो गया, अगेन आप देख सकते हो कि यहाँ पे वो एंट्री करने से रोक रहा है। So this is how you can prevent a duplicate entry in an Excel using custom data validation and COUNTIF function. So this is all for this particular video lecture. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। सो, मैं और भी ज़्यादा excel की टिप्स एंड ट्रिक्स और उसके रिलेटेड वीडियोस को लाता रहूँगा। Thank you.